हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। तो आइए आज के टॉपिक में हम बात करने वाले हैं खानाबदोश और घुमंतू लोग कैसे रहते थे। मतलब कि जितने भी लोग हम बात करते हैं जनजाति के बारे में, तो जितने भी जनजाति लोग रहते हैं एक्चुअल में वह लोग किस प्रकार से रहा करते होंगे। जब एक जगह से दूसरी जगह जो जाते हैं या फिर ये लोग घूम घूम के एक जगह से दूसरी जगह जाकर के बसते हैं, तो वह रहने का काम कैसे करते होंगे, आज हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। तो कहता है खानाबदोश चरवाहे अपने जानवर के साथ दूर दूर तक घूमते थे। मतलब ये हुआ कि ये लोग अपने जीवन को निर्वाह करने के लिए, अपने जानवरों को चारा खिलाने के लिए और खुद को जीवन जीने के लिए ये लोग दूर दूर तक घूमने का काम करते हैं। आज के टाइम में भी इसी प्रकार के लोग हमारे राजस्थान के अंदर, इसके साथ साथ गुजरात के अंदर, इसके साथ साथ आपका यूपी के अंदर और बिहार के अंदर ऐसे कुछ जनजाति है जो घुमंतू जनजाति है, जो घूमने का काम करती है। उनका जो जीवन होता है वह दूध और अन्य पशुचारू उत्पादों पर निर्भर करते हैं। जैसे कि अपने जानवरों पर ही डिपेंड रहना, उन्हीं से प्राप्त होने वाले जितने भी साधन होते हैं उन्हीं के ऊपर सर्वाइव करना, यही उनकी मुख्य जीविका होती है। वे खेतीहर गृहस्थों से अनाज उत्पादन करते हैं, कपड़े बनाते हैं, बर्तन और ऐसी ही अलग-अलग वस्तुओं के उपयोग करके ये अपने जीवन को सर्वाइव करते हैं। जैसे कि ऊन, घी इत्यादि का विनिमय भी करते हैं। विनिमय का मतलब होता है लेन देन करना, और इसी के माध्यम से वह अपने ज़रूरतों को पूरा करने का काम करते हैं। कहते हैं कुछ खानाबदोश अपने जानवरों पर सामानों की ढुलाई का काम भी करते हैं। एक स्थान से या एक जगह से दूसरी जगह आते जाते वे सामानों की खरीद फरोख्त करते थे। मतलब कि कहीं ना कहीं ये जो सामान हम लेते देते हैं, ये इसके लेने और देने के लिए वस्तु का इस्तेमाल करते हैं। इसीलिए इस समय की जो लेन देन की प्रक्रिया होती है उसे वस्तु विनिमय प्रणाली कहते हैं। वस्तु विनिमय प्रणाली कहते हैं। इसी में आगे कहता है, इसके साथ साथ एक पॉइंट कहता है कि बंजारा, आप लोगों ने कई बार मूवी में सुना होगा बंजारा या बंजारन लोग। तो जो बंजारन होते हैं वो सबसे महत्वपूर्ण व्यापारी खानाबदोश थे। व्यापारी का मतलब होता है ये वो लोग थे जो एक जगह से दूसरी जगह जाया आया करते थे, लेकिन इनका मुख्य काम था व्यापार का काम था।
उनका कारवा, कारवा का मतलब होता है लोगों का ग्रुप, डांटा कहलाता था। डांटा का मतलब होता है एक लोगों के समूह को ही डांटा कहा गया था। कहते हैं कि सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी बंजारों का ही इस्तेमाल नगर के बाजार तक अनाज की ढुलाई के लिए किया करते थे। हालांकि यहाँ पर अपने महल से बाजार तक जो सामान को ले जाने का काम करते थे वह व्यापारी खानाबदोश या कारवा या डांटा का ही उपयोग वो किया करते थे। बादशाह जहांगीर ने अपने संस्मरणों में लिखा है कि बंजारे विभिन्न इलाके से अपने बैलों पर अनाज ले जाकर शहरों में बेचने का काम किया करते थे। सैन्य अभियान के दौरान वे मुगल सेना के लिए खाद्यान्नों की ढुलाई का भी काम किया करते थे और किसी भी विशाल सेना के लिए एक लाख बैल अनाज ढोते थे। मतलब कि एक लाख बैलों का इस्तेमाल करके वह मुगल सेना के लिए सामान को लाना ले जाना ये सारे काम किया करते थे। इससे संबंधित एक टॉपिक दिया गया है और कहता है कि खानाबदोश और भ्रमणशील समूह किसे कहते हैं। खानाबदोश घुमंतू लोग होते हैं, उनमें से कई पशुचारी होते हैं, मतलब कि जो केवल पशुओं को चराने का काम करते हैं, जो अपनी रेवड़ या पशु वृंद के साथ एक चारागाह से दूसरे चारागाह घूमते घूमते रहते हैं। जो खानाबदोश होते हैं वह अपने जानवरों के साथ ही घूमने का काम किया करते हैं। इसी तरह दस्तकार, फेरी वाले और नर्तक, गायक एवं अन्य तमाशबीन तमाशबीन भ्रमणशील समूह अपना काम धंधा करते करते एक स्थान से दूसरी जगह की यात्रा पर भी रहते थे। मतलब कहीं ना कहीं खानाबदोश या भ्रमणशील जो समूह होता है वह एक जगह से दूसरी जगह जाने आने का काम करता है और अपनी कला का प्रदर्शन करके कुछ जीविका का उपार्जन भी करता है। खानाबदोश और भ्रमणशील समूह दोनों अक्सर उस जगह लौट कर आते हैं जहां उन्होंने पिछले साल दौरा किया था। मतलब कहीं ना कहीं वह एक ही जगह पर दोबारा घूम करके आते हैं और एक पूरा चक्कर लगाने का काम करते हैं उस जगह के बारे में। बंजर के बारे में, सॉरी बंजारे के बारे में कुछ टॉपिक दिया गया है, आइए देखते हैं कहता है क्या। बंजारे के बारे में टॉपिक यहाँ पर कहता है क्या, कहता है कि सेवनटीन सेंचुरी के शुरुआती टाइम में भारत आने वाले एक अंग्रेजी व्यापारी पीटर मंडी ने बंजारों का वर्णन किया है। तो पीटर मंडी ने पीटर मंडी ने बंजारों के बारे में क्या बताया है, आइए देखते हैं। कहता है सुबह हमारी मुलाकात बंजारों के एक टंटा से हुई जिसमें चौदह हजार बैल थे। सारे पशु गेहूं और चावल जैसे अनाजों से लदे हुए थे। ये बंजारे लोग अपनी पूरी घर गृहस्थी, बीवी और बच्चों के साथ साथ लेकर चलते थे। मतलब कि इनका पूरा का पूरा जो परिवार था वो परिवार एक साथ घूमा करता था, परिवार के साथ ये घूमा करते थे। कहता है कि एक डंडा में कई परिवार होते थे। उनका जीने का तरीका उन भारवाहकों से मिलता जुलता है जो लगातार एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते थे। मतलब कि ये लोग पूरे परिवार के साथ एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक ट्रैवलिंग करने का काम किया करते थे। गाय बैल उनके अपने होते हैं। कई बार वे सौदागरों के द्वारा भाड़े पर नियुक्त किए जाते थे, लेकिन ज़्यादातर वे खुद सौदागर होते थे। मतलब खुद ही ये लोग एक जगह से सामान को उठाते थे और दूसरी जगह सामान को बेचने का काम किया करते थे। अनाज जहाँ सस्ता उपलब्ध है वहाँ से वे खरीदते थे और उस जगह ले जाते हैं जहाँ वह महंगा होता है। मतलब कि ये एक टाइप से मुनाफा कमाने के लिए इस प्रकार के काम किया करते थे। वहाँ से वे फिर ऐसी चीज़ें लाद लेते हैं जो किसी और जगह मुनाफे के साथ बेची जा सकती है। डांटा में छः से सात सौ लोग हो सकते हैं। वे एक दिन में छः से सात मील से ज़्यादा सफ़र नहीं कर सकते। यहाँ तक कि डंटे मौसम में भी अपने गाय बैल पर वे सामान उतारने के बाद वे उन्हें चरने के लिए खुला छोड़ देते थे। मतलब कि ये लोग अपने जानवरों को पूरा ध्यान रखा करते थे, चराने का, खिलाने पिलाने का, व्यापार करने का, ढोने का, सारा व्यवस्था ये खुद ही किया करते थे। इसमें वो कहता है क्योंकि यह यहाँ जमीन पर्याप्त है और उन्हें रोकने वाला कोई नहीं था। पता करें कि आजकल गांव से शहर तक अनाज ले जाने का काम कैसे होता है, तो वो ट्रांसपोर्टेशन के लिए ट्रेन का या फिर बस का इस्तेमाल करते हैं या फिर हम व्हीलर का इस्तेमाल, व्हीकल का इस्तेमाल करते हैं। बंजारे के तौर तरीके से ये किस प्रकार से अलग है या समान है, तो वो लोग भी ट्रांसपोर्ट किया करते थे, हम लोग भी ट्रांसपोर्ट करते हैं, लेकिन अलग इसलिए है क्योंकि पहले वो गाय बैल का इस्तेमाल करते थे और आज हम यांत्रिक चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। कहता है कई पशुचारू पशुचारी जनजातियां मवेशी और घोड़े जैसे जानवरों को पालने पालने और पोसने और संपन्न लोगों के हाथ उन्हें बेचने का काम किया करते थे। मतलब कि इस समय जो लोग व्यापार किया करते थे, मतलब कि जो खानाबदोशी थे, ये लोग व्यापारी के तौर पर दो चीज़ों का व्यापार भी किया करते थे, जैसे कि मवेशी मतलब कि अपने जानवरों को बेचना, जैसे गाय और बैल को बेचना, और दूसरा था इनको घोड़ों को बेचना। तो इन लोगों ने दोनों को ही बेचने का काम चालू किया था। छोटे मोटे फेरी वालों की विभिन्न जातियां भी एक गांव से दूसरे गांव भ्रमण करती थी। ये लोग रस्सी, सरकंडे से चीज़ें, फूस की चटाई और मोटे बोरे जैसे माल बनाते हैं और बेचते थे। कभी-कभी भिक्षुक लोग भी घूमते सौदागरों का काम करते थे। नर्तक, गायक और अन्य तमाशाबीन की भी जातियां थी जो विभिन्न नगरों और गांव में कमाई के लिए अपनी कला का प्रदर्शन किया करते थे। तो कहीं ना कहीं ये जितने भी लोग आपको देखने को मिल रहे हैं, ये अपने जीवन का उपार्जन किससे करते हैं, तो ये अपने जीवन का जो उपार्जन होता है वह सामान को बेचने, खरीदने और उससे होने वाले मुनाफे के माध्यम से करते हैं। तो हमने आज के टॉपिक में बात किया खानाबदोश कैसे होते हैं, भ्रमणशील समूह कैसे होते हैं, उनका जीवन का उपार्जन कैसे चलता है, ऐसे कुछ मेन टॉपिक के बारे में आज के क्लास में हमने देखा। ये आपको कैसा लगा जरूर बताइए और वीडियो को कमेंट जरूर करें। चलते हैं नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे क्लास। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।